Hello dear students, money and credit के चैप्टर में हम इस ट्यूटोरियल में जो डिफरेंट Credit Arrangements होते हैं उनके कुछ एग्जांपल्स हम लेंगे इस ट्यूटोरियल में, और जिसमें गांव का एक एग्जांपल दिया गया है जहां पर रोहित और रंजन पढ़ते हैं और उन्होंने अपनी क्लास में Terms of Credit के बारे में पढ़ा था कि Credit अगर प्रोवाइड की जाती है तो उनके पीछे शर्तें कौन सी होती है, कौन सी कंडीशंस पर Credit प्रोवाइड की जाती है। और आपने पढ़ा था कि डिफरेंट Credit Arrangements होते हैं depending on different credit providers, nature of lenders. तो वही जानना चाहते थे कि उनके एरिया में जो डिफरेंट Credit Arrangements कौन-कौन से हो सकते हैं, कौन लोग हैं जो प्रोवाइड करते हैं Credit और कौन लोग हैं जो Credit बोरो करते हैं, मतलब who are the borrowers and who are the lenders. और Terms of Credit क्या है, मतलब अगर वो Credit प्रोवाइड करते हैं तो क्या शर्तें लगाते हैं, कितना रेट ऑफ इंटरेस्ट होता है, वो भी तो एक शर्त होती है ना। अब कोलेट्रल क्या होता है, तो उन्होंने तय किया कि अब हम गांव में जाएंगे और कुछ लोगों से बात करेंगे, मतलब एक प्रैक्टिकल नॉलेज लेंगे। और उसके बाद उन्होंने अपना रिकॉर्ड बनाया, जो कुछ भी उनकी बातचीत हुई। तो आइए देखते हैं कि उन्होंने क्या रिकॉर्ड किया। अभी तारीख है 15 नवंबर 2019 की। तो वो लोग फील्ड्स की तरफ डायरेक्ट जाते हैं जहाँ खेत होते हैं, जहाँ पर ज़्यादातर किसान काम कर रहे थे और मजदूर भी काम कर रहे थे, और मतलब वो काम कर रहे होंगे ऐसा मान कर निकलते हैं ऐसे समय पर। और उस समय खेत में जो पोटैटो की क्रॉप्स खड़ी होती हैं, सबसे पहले वो श्यामल से मिलते हैं। एक छोटा किसान है वो Sonpur में। अच्छा, ये गांव Sonpur है और इरिगेटेड विलेज है, मतलब वहाँ पे सिंचाई की सुविधा उपलब्ध है। श्यामल ये बताता है कि हर सीजन में उसे लोन चाहिए होता है कल्टीवेशन के लिए, और उसकी जो भूमि है वो लगभग 1.5 एकड़ लैंड है। तो कुछ साल पहले तक तो वो मनी lender से, देखिए कुछ लोग ऐसे होते हैं जो पैसा उधार पे देते हैं और बदले में इंटरेस्ट चार्ज करते हैं, और वही इंटरेस्ट उनकी कमाई होती है। ऐसे लोग आज भी शहरों में, गाँव में मिल जाते हैं। ब्याज पर पैसा उठाने वाले लोग इन्हें हम कहते हैं। तो वो उससे लेता था और लगभग 5% वो इंटरेस्ट देता था उस पर, और उसकी पूरी इनकम का 60% तो वो ब्याज में ही चला जाता था। लेकिन पिछले कुछ सालों से श्यामल ने क्या किया कि उसने एग्रीकल्चरल ट्रेडर से लोन लेना शुरू किया। मतलब ऐसे व्यापारी जो किसानों से उनकी फसल ले जाकर वो टाउन्स में या शहरों में बेचते हैं, मतलब वो एक व्यापारी था और कृषि व्यापारी था। तो देखिए कुछ ना कुछ फ़ायदा होगा तभी तो ये लोन प्रोवाइड करेगा ना एग्रीकल्चर ट्रेडर। तो वो 3% चार्ज करता था, कम से कम 2% तो कम हुआ ना। तो जब भी क्रॉपिंग सीजन शुरू होने को होता था तो वो जो है ट्रेडर वो कुछ फार्म इनपुट्स की Credit उसको प्रोवाइड कर देता था कि भाई तुम्हें सीड्स की ज़रूरत पड़ेगी, फर्टिलाइजर की ज़रूरत पड़ेगी, लो पहला पै-, पहले मुझसे पैसे ले लो, और उसके बाद जब क्रॉप रेडी हो जाएगी हार्वेस्ट के लिए तब मुझे पे कर देना। तो ये तो इंटरेस्ट रेट कम हुआ, मतलब जो कंडीशन है उसमें Terms of Credit में एक इंटरेस्ट रेट यहाँ पे कम था। और क्या Terms of Credit उसने रखी होंगी, देखिए ये जो हम पढ़ रहे हैं ये इनफॉर्मल सेक्टर की बात हम कर रहे हैं, informal sources of credit की हम बात कर रहे हैं, क्योंकि इसमें इंडिविजुअल्स लोन प्रोवाइड कर रहे हैं, कोई संस्था लोन प्रोवाइड नहीं कर रही है।
तो इंटरेस्ट के अलावा वो ये क्या कहता है, फार्मर से वो वादा ले लेता है कि जब वो क्रॉप तैयार होगी तो वो उसी को बेचेगा, तो मतलब वो कम दाम पे खरीदेगा। और ट्रेडर इस तरह से उसे भरोसा हो जाता है कि जब फसल तैयार हो जाएगी तो लोन भी अच्छे ढंग से रीपे हो जाएगा, क्योंकि भाई फसल तैयार होगी, फसल वो उस ट्रेडर को बेचेगा तो उसमें उसका लोन भी रिकवर हो जाएगा। अच्छा, क्रॉप की प्राइसेस लो होती हैं हार्वेस्ट के बाद, क्योंकि जब भी कोई फसल तैयार होती है तो मार्केट में उसके दाम थोड़ा कम होते हैं उस वक्त, तो ट्रेडर भी उसे कम पैसे में ख़रीदता है और इस तरह से उसे काफ़ी प्रॉफिट होता है, क्योंकि वो लो प्राइस में ख़रीदता है फार्मर से। और उसके बाद उसे बाद में, मतलब जब प्राइसेस हाई हो जाती हैं तो वो उसे मार्केट में बेचकर अच्छा खासा पैसा कमाता है। तो देखिए, मनी lender तो सिर्फ पैसा देता था, हाई इंटरेस्ट रेट चार्ज करता था, और जो एग्रीकल्चर ट्रेडर है वो एक प्रकार से ट्रेडर है, तो फार्मर्स और मार्केट के बीच में एक लिंक का काम कर रहा है। वो फार्मर की मदद करता है, लेकिन बदले में फसल उसी को मिले ऐसी कुछ व्यवस्था वो कर देता है। तो ये भी Terms of Credit में शामिल होगा कि you will sell the crop to me only, क्योंकि तुमको बेचना ही बेचना है तो तुम मुझे बेचोगे। लो प्राइस पे खरीदता है और हाई प्राइस पे बेचता है, तो वो ट्रेडर को फ़ायदा होता है। तो एक तो ये हो गई केस, तो एक तो ये यहाँ पे बातचीत हुई श्यामल से, और देखते कौन कौन जिससे बातचीत हुई थी इन लोगों की। अच्छा, उसके बाद ये लोग अरुण से मिलते हैं, जो कि उस वक्त वो फार्म जो किसान लगे होते हैं उसे खेत में, तो उनको सुपरवाइज कर रहा होता है कि भाई वो ठीक से काम कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। तो अरुण की सेवन एकड़ लैंड है, मतलब ज़्यादा है, और वो सोनपुर में रहने वाले कुछ लोगों में से शामिल है जो बैंक से लोन लेते हैं। अब देखिए, बैंक जो है ना वो formal sources of loan provider है। क्यों? बैंक एक संस्था है, पब्लिकली लोन प्रोवाइड करती है, तो वो कल्टीवेशन के लिए लोन वहाँ से लेता है। जो इंटरेस्ट रेट है वो 8.5% पर एनम है, मतलब प्रति वर्ष है, ऐसा नहीं कि हर महीने, यहाँ तो हर महीने वाला लोन होता है और इंटरेस्ट रेट लगता है। तो 8.5% पर एनम कोई ज़्यादा थोड़ी हुआ। And can be repaid any time in the next three years, और अगले तीन सालों में उसे पे करना है। कोई ऐसी कंडीशन नहीं लगाई जाती क्रॉप आप हमें ही बेचोगे। और अरुण की प्लानिंग होती, और अरुण ये प्लान करता है कि भाई हार्वेस्ट के बाद वो उसे बेचकर रिपे कर देगा लोन को, कुछ फसल का पार्ट वो बेचेगा, और उसके बाद फिर वो उसे जो बाकी पोटैटो है उसे वो स्टोर कर देगा कोल्ड स्टोरेज में। कोल्ड स्टोरेज होते हैं जो आलू को रखते हैं और उसमें आलू सेफ रहती है, और बाद में जब आलू के दाम बढ़ जाते हैं तो निकाल के लोग बेच देते हैं। और उसके बाद वो फ्रेश लोन के लिए अप्लाई करेगा बैंक से, मतलब नए लोन के लिए। और इस वक्त तो क्या लगाएगा, कोलेट्रल के रूप में स्टोरेज रिसीट लगाएगा। मतलब बैंक जब देखेगा इस कागजात को कि भाई इतना आलू उसने कोल्ड स्टोरेज में डाला हुआ है, क्योंकि कोल्ड स्टोरेज वाले उसे रसीद देंगे ना, तो समझ में आ जाएगा भाई ये एक एसेट तो है ही है, इतना आलू तो है ही, वो बेचेगा, तो इसे लोन प्रोवाइड किया जा सकता है। तो यहाँ पे कोलेट्रल है, और यहाँ पे कुछ भी कोलेट्रल नहीं है। हाँ, यहाँ पे फसल ज़रूर कोलेट्रल थी, लेकिन मनी lender के पास कोई भी कोलेट्रल यहाँ रखा नहीं गया था, इसलिए मनी lender से लोग जल्दी उधार ले लेते हैं। और जो बैंक है offer this facility to farmers, farmers को बैंक ये फैसिलिटी देता है कि उन्हें क्रॉप लोन प्रोवाइड किया जा सकता है। और क्रॉप लोन लेने के बाद अगर आपने कोल्ड स्टोरेज में सेव की है कोई फसल तो उसकी रिसीट के बदले भी लोन दे देता है वो। अब देखिए यहाँ पे रमा है, वो पड़ोस में ही, मतलब जहाँ पे अरुण से बातचीत हो रही थी तो उसका खेत है और वो एग्रीकल्चरल लेबरर है, मतलब उसकी खुद की भूमि नहीं है शायद, इसलिए इसको एग्रीकल्चर लेबरर कहा गया है। तो साल में कई महीने ऐसे चले जाते हैं जब उसे कोई काम नहीं मिलता और उसे Credit चाहिए होता है, लोन चाहिए होता है, जिससे कि वो अपने रोज़ाना के खर्चे निपटा सके। तो होता क्या है कि लोग ले लेते हैं उधार, उसके बाद सोचते हैं कि जब हमें काम मिलेगा तो हम उसे चुका देंगे। यही वजह है कि लोग डेट ट्रैप में फंस जाते हैं। तो उसके बाद लोन रिपे करने में समस्या आती है। तो एनीवे एक्सपेंसेस मतलब खर्चे, जैसे अचानक बीमार पड़ जाना किसी का या फैमिली में कोई फंक्शन है, तो ये लोग लोन ले लेते हैं। अब बैंक तो इतनी आसानी से लोन देगा नहीं, सीधा वो मनी lender से ले लेते हैं या जो खेत का मालिक होता है उससे ले लेंगे, क्योंकि जहाँ जान पहचान जिससे होती है वो उसी से लोन लेते हैं। तो रमा को डिपेंड करना पड़ता है अपने एम्प्लॉयर पे, मतलब जिसके खेत में वो काम करती है, और वो मीडियम लैंड ओनर है, मतलब उसके पास ज़मीन है, ज़मीनों पे मजदूर लगा रखे हैं, मजदूर उससे उधार ले लेते हैं आवश्यकता पड़ने पर। अच्छा, जो लैंड ओनर है वो क्या करता है, फाइव परसेंट चार्ज करता है पर मंथ। देखिए पर मंथ का मतलब सिक्सटी परसेंट पर एनम ये हो जाएगा। अच्छा, रमा क्या करती है, वो उस लोन को रिपे करती है उसके खेत पर काम करके, मतलब अगर नगद नहीं भी देती है तो काम करती है, काम करने जो मजदूरी बनती है वो उसके लोन रिपेमेंट में जाती है। तो most of the time Rama has to take a fresh loan, अक्सर उसे फ्रेश लोन की आवश्यकता पड़ती है, जाके मांग लेती है। और प्रीवियस लोन जो पहले का लोन होता है वो रीपे नहीं हो पाता, उसके बाद भी मांग लेती है। तो इस वक्त उसके ऊपर पाँच हज़ार का लोन चढ़ा हुआ है, पाँच हज़ार की Credit उसके ऊपर चढ़ी हुई है। तो अब बताइए वो कहाँ भाग के जाएगी, उसे वहीं पे काम करना है और उतनी उसकी इनकम भी नहीं होगी कि वो अचानक उसे चुका सके। यही है डेट ट्रैप। तो लैंड ओनर उसके साथ अच्छा बर्ताव भी नहीं करता, फिर भी वो वहाँ पे काम करती रहती है। क्यों? क्योंकि उसे उससे लोन आसानी से मिल जाता है जब उसे आवश्यकता पड़ती है तब। रमा ये बताती है कि only source of credit for the landless people in Sonpur are the land owners employers. तो कहती है कि सोनपुर गांव में लोगों को जब भी उधार चाहिए होता है, जब भी कोई Credit चाहिए होता है, मतलब लोन चाहिए होता है, तो लैंड ओनर और एम्प्लॉयर्स ही हैं। वास्तव में आसानी से कोई भी व्यक्ति यहाँ पे पहुंचकर लोन की डिमांड कर सकता है, कोई कागजात की आवश्यकता नहीं पड़ती, कोई कोलेटरल की आवश्यकता नहीं पड़ती। लेकिन देखा जाए तो उसमें कहीं ना कहीं लैंड ओनर और एम्प्लॉयर्स को पता होता है कि भाई ये लोन रिपे नहीं कर पाएगा तो यहाँ से हमें फ़ायदा मिलेगा ज़रूर, क्योंकि कोई भी इस तरह से लोन नहीं देगा कि जिसके पास वापस लौटाने के अलावा भी कुछ भी फ़ायदा लैंड ओनर्स और एम्प्लॉयर्स को ना मिल रहा हो उससे। उन्हें मालूम है कि ज़मीन है तो ज़मीन बेच देगा, हम खरीद लेंगे। अगर वो लेबरर है तो इसी बहाने हम उससे बराबर काम लेते रहेंगे, उसको एक्सप्लॉइट भी कर सकते हैं। एक्सप्लॉइटेशन एक प्रकार से ज़्यादा चार्ज करना और उनकी मजबूरी का फ़ायदा उठाना। ये तीन केस हमने पढ़ने के बाद अब हम आते हैं यहाँ पे लोन्स फ्रॉम कोऑपरेटिव्स।
तो बैंक के अलावा, मतलब बैंक्स तो चीप Credit प्रोवाइड करते ही हैं, चीप Credit आपको जो गांव देहात के इलाके हैं कोऑपरेटिव सोसाइटीज से मिल जाती हैं, जिन्हें हम कोऑपरेटिव्स भी कहते हैं, सहकारिता। इसके बारे में ऑलरेडी मैं आपको बहुत बार बता चुका हूँ कि वास्तव में कोऑपरेटिव्स लोगों के मेंबरशिप से स्टार्ट होती है, कि जब लोग इकट्ठा होते हैं, ग्रुप बनाते हैं, वही ग्रुप को आप कोऑपरेटिव कह सकते हो। तो ग्रुप के मेंबर्स खुद ही अपनी तरफ से इकट्ठा करके यहाँ पे एक छोटा सा बैंक क्रिएट करते हैं, मतलब दे पूल देयर रिसोर्सेज। तो उस संस्था के रिसोर्सेज को यही लोग कंट्रीब्यूट करके डेवलप करते हैं, और फिर यही संस्था, मतलब यही सहकारिता एक सोसाइटी बन जाती है ना, ये, ये अपने मेंबर्स की मदद करती है। और जैसे जैसे कोऑपरेटिव डेवलप होती है तो जो इसके मेंबर्स होते हैं अपने कंट्रीब्यूशन के अनुसार उन्हें फ़ायदा होता है, और अगर नुकसान होता है तो सबको सहन करना पड़ता है। कोऑपरेटिव एक प्रकार से इसी तरह है, साथ ही हाथ बढ़ाना, साथ आना, और आते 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 कोऑपरेटिव्स बहुत बड़ी बड़ी हो जाती हैं। जो अमूल के प्रोडक्ट आप खरीदते हो वो भी कोऑपरेटिव सेक्टर का एक बहुत अच्छा उदाहरण है। Anyway, members of cooperative pool their resources, जो कोऑपरेटिव सोसाइटी के जो लोग होते हैं वो रिसोर्सेज खुद कंट्रीब्यूट करके डेवलप करते हैं, रिसोर्सेज खुद बनाते हैं, अपने रिसोर्सेज को इकट्ठा करते हैं, पूल करते हैं इन सर्टेन एरियाज, मतलब अलग अलग जहाँ पे भी कोऑपरेटिव्स डेवलप की जाती हैं। तो कोऑपरेटिव का मतलब ये कोऑपरेशन, सबके सहायता से एक सहकारिता, एक कोऑपरेटिव सोसाइटी डेवलप होती है। There are several types of cooperatives possible, बहुत सी कोऑपरेटिव्स पॉसिबल हो सकती हैं, जैसे फार्मर्स की कोऑपरेटिव्स है, वीवर्स की कोऑपरेटिव्स है, इंडस्ट्रियल वर्कर्स की कोऑपरेटिव्स है। Krishak cooperative functions in a village not very far away from Sonpur. तो सोनपुर में भी एक सोसाइटी है, कोऑपरेटिव है, जिसका नाम है कृषक कोऑपरेटिव, मतलब फार्मर्स की कोऑपरेटिव, और इसमें 2300 किसान हैं। देखिए मैंने बताया ना, मेंबरशिप से ही आगे बढ़ती है, और ये डिपॉजिट्स अपने मेंबर से स्वीकार करती है। होता क्या है कि जो मेंबर्स होते हैं खुद ही कुछ ना कुछ डिपॉजिट करते रहते हैं रिसोर्सेज को बनाने के लिए कोऑपरेटिव्स के। तो with these deposits as collateral, तो अब डिपॉजिट्स लिया किया लोगों ने सोसाइटी में, तो 2300 किसानों से अच्छा खासा पैसा इकट्ठा हुआ। अच्छा, कोऑपरेटिव्स का एक रजिस्ट्रेशन भी होता है, बैंक्स इनको मदद भी करती है। तो वो क्या करते हैं कि जो डिपॉजिट्स यानी कि जो पैसा मेंबर्स ने इकट्ठा करके थोड़ा थोड़ा करके कंट्रीब्यूट करके जो डिपॉजिट बनाया है उसे वो कोलेट्रल की तरह पे यूज करते हैं। मतलब with these deposits as collateral the cooperative has obtained a large loan from bank. तो बैंक जब देखता है कि सोसाइटी है, इसमें इतने मेंबर्स हैं, इतना पैसा इन्होंने इकट्ठा भी किया है डिपॉजिट्स, तो बैंक फिर उन्हें लोन देता है और बड़ा लोन दे देता है। अब यहाँ पे लोन किसी व्यक्ति को नहीं मिल रहा, बल्कि इस सोसाइटी को मिल रहा है, कोऑपरेटिव सोसाइटी को। और यहाँ पे कोलेट्रल सोसाइटी यानी कोऑपरेटिव्स के डिपॉजिट्स के रूप में कोलेट्रल है यहाँ पे, जिसे हम सिक्योरिटी कहते हैं, कि बैंक को पता है कि अगर ये लोग इतना अच्छा वर्क कर रहे हैं तो ये रिपे भी कर देंगे। These funds are used to provide loans to members. और उसके बाद फिर ये जो कोलेट्रल के थ्रू जो लोन मिला है, मेंबर्स वहाँ से पैसे ले लेते हैं। कहने का मतलब ये है कि बैंक जो है वो कोऑपरेटिव्स को लोन देती है। और इस कोऑपरेटिव के जितने भी मेंबर होते हैं वो जो बैंक ने लोन प्रोवाइड किया सोसाइटी को, उस सोसाइटी से फिर उन्हें लोन मिलता है। और एक बार जब इन लोन्स को रिपे कर दिया जाता है तो उसके बाद वो दोबारा बैंक से लोन ले सकते हैं। तो another round of lending can take place. इसी तरह से तेईस सौ, तेईस सौ से भी तेईस हज़ार मेंबर्स बढ़ते चले जाते हैं और बैंक भी इनको बड़ा बड़ा लोन देता चला जाता है। लेकिन कोऑपरेटिव्स का एक सिस्टम होता है, बहुत डिसिप्लिन वे में काम करना चाहिए कि आप जो भी लोन लेते हो बैंक को आप पे करते रहोगे तो बैंक आपको बराबर लोन देता रहेगा और बड़ा लोन भी देगा। तो बैंक जो है वो कोऑपरेटिव को लोन देंगे और कोऑपरेटिव के जितने भी मेंबर्स होते हैं वो जो लोन अमाउंट है इससे इन्हें हेल्प मिलती है, जब जरूरत पड़ती है इससे पैसा ले लेते हैं और उसके बाद फिर उसे समय से वापस कर देते हैं। अच्छा जरा बताइए, अगर मैं क्वेश्चन पूछूं कि कोऑपरेटिव सेक्टर में बहुत ही सक्सेसफुली रन हो रही है महाराष्ट्र में, कौन सी इंडस्ट्री? अरे भाई शुगर इंडस्ट्री। एनीवे, कृषक cooperative provides loan for the purpose of, अब जैसे किस प्रकार लोन मिलता है, किस लिए लोग लोन, लोन, लोन देते होंगे, लोन लेते होंगे, तो एग्रीकल्चरल इम्प्लीमेंट्स हैं, लोन्स फॉर कल्टीवेशन है, एग्रीकल्चरल ट्रेड के लिए लोन लेते हैं लोग, मछली पालन है, फिशरी लोन्स लेते हैं, घर बनाना है, तरह तरह के खर्चों के लिए भी लोन लेते हैं। और ये सीधा बैंक से ना लेकर कृषि कोऑपरेटिव से मिलता है और समय पे जमा भी कराना पड़ता नहीं, आगे चल के फिर कोऑपरेटिव आपको लोन नहीं देती, आपकी मेंबरशिप ख़त्म भी कर सकती है। तो कोई एक साधारण व्यक्ति बैंक में जाएगा, तरह तरह के कागजात लगाएगा, कितने क्वेश्चंस होंगे, बहुत डिफिकल्ट होता है लोन लेना। लेकिन चूँकि वो कोऑपरेटिव का मेंबर है तो कोऑपरेटिव सारा काम कर लेती है और कोऑपरेटिव के जो मेंबर्स होते हैं उसी गाँव के होते हैं, मतलब सर्टेन एरियाज़ में वो वर्क कर रही है, तो बहुत आसानी से जान पहचान होती है, कोऑपरेटिव में उन्हें लोन आसानी से मिल जाता है। तो यहाँ झंझट से वो बच जाते हैं, क्योंकि एक गरीब किसान है, उसके पास मान लीजिए दो ही एकड़ लैंड है, तो बैंक उसे कहाँ से लोन देगी? या तो ज़मीन दिखा के लोन ले, अब कोऑपरेटिव उसे लोन दे देगी, क्योंकि कोऑपरेटिव के मेंबर भी उसी गांव के हैं, उसी एरिया के हैं, जानते हैं, इस व्यक्ति को भी जानते होंगे, इसका व्यवहार कैसा है, एक बार लोन देने के बाद ये चुका पाएगा कि नहीं चुका पाएगा, तो इसका मेंबर बन के कोऑपरेटिव का वो फ़ायदा उठा सकता है। और कोऑपरेटिव्स भी इंटरेस्ट चार्ज कर सकती हैं जब वो लोन प्रोवाइड करती हैं, क्योंकि भाई कोऑपरेटिव्स की भी तो इनकम होनी चाहिए ना, जिससे कि कोऑपरेटिव और डेवलप कर सके। तो ये यहाँ पे डिफरेंट Credit Arrangements हो गए और ये formal sector credit, informal sector, ये सब हम बाद में पढ़ेंगे। अब ये सारे क्वेश्चन है, इसमें सिर्फ एक मैं यहाँ पे सॉल्व करता हूँ कि list the various sources of credit in Sonpur. तो देखिए, एक तो मनी lender हो गया है ना, और उसके बाद लैंड ओनर हो गया और एग्रीकल्चर ट्रेडर हो गया। सब ज़्यादा इंटरेस्ट ये चार्ज करता है, ये और ये, सॉरी सॉरी ये और ये कम चार्ज करता है, लेकिन इसमें टर्म्स ऑफ कंडीशन में ये भी शामिल होता है क्रॉप इसी को बेची जाए। अब जैसे इसमें पूछा गया है कि जो Terms of Credit होती हैं स्मॉल फार्मर की, मीडियम फार्मर की, लैंडलेस एग्रीकल्चरल वर्कर की, तो देखिए जिनके पास लैंड है वो ज़्यादा से ज़्यादा क्या करेंगे, अपनी ज़मीन को बेच देंगे, तो कुछ वो आगे के लिए भविष्य के लिए हो सकता है लोन से बरी हो जाए और आगे कसम खा ले कि भाई हमें लोन नहीं लेना, हम मजदूरी करके कमाई कर लेंगे। लेकिन जो लैंडलेस एग्रीकल्चर वर्कर है, जैसे कि यहाँ पे दिया गया है रमा, तो रमा के साथ तो प्रॉब्लम ये है कि उसके पास तो ज़मीन भी नहीं है। मतलब अगर उसे एम्प्लॉयर कुछ पैसा देता भी है उधार और अच्छा खासा इंटरेस्ट भी चार्ज करता है, तो वो सिर्फ काम करके ही उस पैसे को चुका सकती है। उसके पास कुछ भी सपोर्ट बेस नहीं है जिसके बारे में हमने शुरू के ट्यूटोरियल्स में पढ़ा था, और मजबूरी में बेचारी काम करती रहती है उसके खेतों में। एनीवे, ये ट्यूटोरियल यहीं खत्म होता है। Thank you for watching the video tutorial. See you in the next video. Till then study well to score well.